चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान देंगे। From the following information prepare trading account for the year ended thirty first March two thousand nineteen. सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखेंगे, trading account for the year ended thirty first March two thousand nineteen. ठीक है, क्या दिया है, एडजस्टेड परचेज। ऑलरेडी हम देख चुके हैं एडजस्टेड परचेज के मामले में हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, जब कभी भी एडजस्टेड परचेज क्वेश्चन में दिया रहेगा तो ओपनिंग और स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक को कंसिडर नहीं करना है, ये आपको अच्छे से ध्यान देना है। तो एडजस्टेड परचेज हो गया। फिर आइए यहाँ पे सेल्स, तो सेल्स भी ले लीजिए six lakh and twenty five thousand. Freight and carriage inward, freight and carriage inward direct expense है थ्री थाउजेंड, ये ले लिया। वेजेस है सेवन थाउजेंड, ये भी ले लीजिए। Freight and carriage, uh, cartage outward इसको नहीं लेंगे क्योंकि ये सेल के ऊपर है, ठीक है ना, डायरेक्ट नहीं है, इनडायरेक्ट है। क्लोजिंग स्टॉक नहीं लेंगे, क्यों, क्योंकि ऑलरेडी कंसिडर किया जा चुका है एडजस्टेड परचेज के अंदर। तो अभी क्या करना है, six twenty five minus five fifty minus ten thousand और G P A sixty five thousand, simple है, ठीक है। सिक्स ट्वेंटी फाइव, इधर भी सिक्स ट्वेंटी फाइव, क्लियर है, ठीक है। तो बस मिलते हैं फिर अगले क्वेश्चन में, बाय बाय।